आप लोग टोक्यों से वापिस आने के बाद कुछ दिन तो मालाए वालाए पहने में गया होगा लजीत क्या हुआ फिर आकर के क्या किया काफी अच्छा रहा सर मतलब बनारस में इतना लोगों ने प्यार दिया सबसे बड़ी बात तो यह थी कि सर होकी इतना उपर आई स्पोर्स इतना उपर आई और इसलिए लोगों का ज्यादा प्यार लगा और देश के लिए मैडल बागयो नहीं सकता और सबसे बड़ी बात तुम्हें यह कहूंगा कि आपने सर जो हमारे डेसिंग रोम में फोन करके हम लोगों को इतना हम लोगों का मनुबल बढ़ाया हारने के बाद और सर उससे बाद बहुत जोस आया सर सर बहुत ही अच्छा है महादेव का क्रिपा है सर और आपने तो उसमें सर चान चान लगा दिया है जी मैं कल ही होके आया सर वहां से दर्शन करके हो जो लेकिन सर अब थोड़ा सा वहां पर इतना लोग जानने लगे हैं कि दर्शन हो जाता है सर सबसे पहले नमस्कार सर विवेक चिकारा मेरेट से ही आता हूं हमारे चेत्र में यूनिवर्सिटी बन रही है दन्यवाद देना चाहूंगा मुख्यमंत्री जी को भी आपको भी तो बहुत अच्छा है आने वाले खिलाडियों के लिए बहुत मतलब एक प्लेटफॉम तेय नहीं सर जो मैडल्स की अगर गिंती करते हैं जैसे हरियाना और यूपी में अगर होता है सर से अपसे बहले तो मैं आपका थैंक यू बोलती हूँ क्योंकि आपने जो मुझे प्रामिस किया था वो आज पूरा किया है सर उस दिन से मुझे अभी तक नींद नहीं आई है की मुझे आप से मिलना है अब जा जा कि आराम से प्रैक्टिस करूगी सोक अच्छे से बहुत अच्छा लगा सर आपने अभी तक मुझे आच्छा लगा प्रेंका के इसे गायत री वह ऐसे खेलने है उने को देखने वाला होता रही है को इस ताली वेजाने वाला होता रही है तेकि तेकि तेक बहुत लोग जान रहे है पूरे इंडिया में कि हम लोग Olimpics खेलने कहें थे पहला थे खेल के आ जाते थे पता नहीं रहता था कि को न料प अभी महुल्यवालों को भी नगल की लड़की Olimpics जाग के आई गहें केंकि इत्ना समवान मिलदा सब Его को लेकिन पहली बार सर ऐसे हो आये कि मतला हम को बोग पूरा लग रहा था कि मतला हम लुग भी सर मैडल की होप लेकर मैडल लेकर लेकर नहींद आये ते यह आप आये थे आप लोग ने इतना सपोर्ट कैसर इतना प्यारी है कि आप लोगों के वहां पहुंचना यही बहुत बड़ी विक्सरी है जाहिन सर कैसे हैं आप ऐसा ही हो और सर हमेशा ऐसे ही है और हमेशा ऐसे ही आशिवाद देते रही है सर बहुत खुशी हुई कि जैसे हमारा खिलाडी का सबसे बड़ी चीज होती है वह थी खेल तो वह गरपिम खेल लेता है प्रैक्टिस अपने ग्राउंड में कर लेता है लेकिन जो खॉन्फिदेन्स होती है वो उसको वो करने देती है जो वो करना चाहता है तो जैसे आपने हमारा सर कॉन फिडेंस बना के यहां से भेजा था और हम आने के बाद आप हमसे मिले. हम एसुए अशिरवात दिया हमारा वैसे अलभिबहा था मुवी ओनास। महाला. सब्सक्राइब निए और बस हम लोग ऐसे स्टार्ट रहें और अपने देश का प्रदेश का मान बढ़ाते रहें पहले सर पहरा को सर पहला इतना नहीं देखा जाता था की पहरा भी कोई चीज अधने उतना गाओं भी पुक्नल गधियागा वो कर लो लेकिन अभी ना वहुत सारे जो विकलांग वी वह भी चाहते ही कि हम भी आगए जाएं आगे जाएं आगे वागे लें ये तर आपकी पाया है कि आप सब जानने लगे हैं प्रैक्टिस काफी अच्छी होती है और पहले के मुकाबले अभी जो हाई-लेवल की कोचे सम्नों को ट्रेनिंग देते हैं सर वो काफी अच्छी ट्रेनिंग होती है अभी तान नेशनल का लेकर बैठें आप लोग जी सर नेशनल का लेकर अगर आपका आशिरवाद रहे तो इंटरनेशनल का भी लेगे वाला है यह बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है सर यहां से सीधे यहां पे सर हाई लेवल की ट्रेनिंग मिलेगी और इस इनवस्टी से सर डारेक्ट इंटरनेशनल लेवल पे प्रफॉर्म करेंगे लड़क अगरे वाला हम सब खिलाडी सर वहां हम पार्च पेट भी किये पदक भी जीत के आया सर बहुत सारे अभी जो युवा है सर पेरेंट्स आके पूछते हैं सर कि हमारे बच्चों को भी कि खेल में हम भी कैसे करे आपने सर दो सीडी दी है खेलो इंडिया और टॉप्स हम उसक काविया जीत सुनता था सर अभी भी यादे सर जब मैं गोल्ड को हारा था सिल्वर जीता था थोड़ा मैं गमी में था बड़ आपका फोन आया तो मुझे लग रहा सर वो गमी भूल गई तो अभी भी आपको देखके सर उर्जा कई कुना हो जाती है सर अच्छा ये मुझे किया बताईब चुलर में ठाहिए फोल गई ललीइध दिखने इस शुछा जया जए औरको मैं से और लोगों को एक किस्पोंजल मिले कि श्पोर्ट में ज़्यादा अपना पावसंद्स करें कि वर्ष आज आजि सनसी हो रहे है 75 साल हो रहे है आप लोग 75 स्कूल में जाईए और अभी नहीं पेरिज जाने से पहले 75 स्कूल कर लिजिए और 75 स्कूल में जब भी मुखा में ले जाकर के बच्चों को न्यूट्रेशन के विशे में बताईए एक्सराइज करने के लिए समझाईए यह बात की दिना आज पूरे देश में सचमच में बच्चे आप लोगों को हीरो मानते हैं तो आप से इस्पायर होते हैं कि पहले सीने कलाकारों को जब स्थान ता उसे ज्यादा आज आप लोगों का ले कोई भी खेल कुछ में अच्छा करता है बच्चों का मन करता है उसके फिशे में जानना उसे जूड़ना यह आप लोगों को भी अनुपव करते होंगे ऐसा ही अनुपव आ रहा है ना स्कू आपको लगता है कि खेल कुछ की व्यवस्थाओं में कि ट्रेनिंग में कि साइकोलोजिकल कि एप्टिटूड की जो लड़ाई रहती है उसके अगर आपको अनुपव के अधार पर लगता है कि यह होना चाहिए या यह प्रॉब्लम है तो मैंने कहा था मुझे लिखकर के भ हम लोग आपकी तरह खेल की दुनिया से नहीं निकले तो आप खुद बताओगे कि आपकी यह तकलीफ है यह बदला होना चाहिए ट्रेनिंग ऐसी होनी चाहिए हमारे पास जो साधन है वो ऐसे होने चाहिए तो मैं पक्का मानता हूं कि इंप्रॉमेंट होगा क्यों अभी म आपको बहुत खुब कामना है धन्यवाद दोस्तों